नमस्कार, आज से ठीक 10 बरस पहले अरविंद केजरीवाल सन 2013 के दिल्ली विधानसभा चुनाव में पहली बार aam adami party के जरिए चुनाव लड़ रहे थे। दिल्ली के कोने-कोने में हर तरफ एक नारा लगता था, निकलो आज मकानों से, जंग लड़ो बेईमानों से। 10 साल के बाद aam adami party पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। अरविंद केजरीवाल के दाहिने हाथ कहे जाने वाले आ, manish sisodia करीब 6-7 महीने से जेल में है और उनके सबसे मुखर नेता संजय सिंह को ed ने गिरफ्तार कर लिया है कथित शराब घोटाले में। लेकिन इसका दूसरा पहलू ये है कि 2014 उसी समय के आसपास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी देश में ये जोर शोर से नारा लगा रहे थे, न खाऊंगा न खिलाने दूंगा। भ्रष्टाचार के खिलाफ दो नायक उभरे थे, एक अरविंद केजरीवाल और एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। 10 साल के बाद अरविंद केजरीवाल की सरकार पर तो आरोप लगे हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार पर यह आरोप है कि वो विरोधियों के भ्रष्टाचार तो उनके कार्यकाल में एजेंसियों को दिखाई दे रहे हैं, उनकी पार्टी या उनके पार्टी के द्वारा चलाई गई सरकारों के एक भी भ्रष्टाचार के आरोप जांच एजेंसियों को नहीं दिखाई दे रहे। उल्टे विरोधी दल के जो नेता उनके खेमे में आ जाते हैं, फिर ईडीआई और सीबीआई की आंखें उधर नहीं जाती हैं। इन्हीं आरोपों के बीच दिल्ली में जो सियासी सरगर्मियां हैं वो पूरे देश में छाई हुई। एक तरफ भारत cricket वर्ल्ड कप की मेजबानी कर रहा है और आज उसका पहला मैच भी खेला गया, लेकिन कहीं कोई चर्चा नहीं हुई। जिस भारत cricket को एक धर्म के तौर पर कहा जाता था, अब लगता है कि राजनीति ने वो जगह cricket की ले ली है। मैं बिल्कुल आम लोगों के साथ ये जानने के लिए कि जो कुछ भी हो रहा है और केजरीवाल सरकार पे जो भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं या विरोधी दल जो ये कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी की सरकार जांच एजेंसियां केवल विरोधी दल के नेताओं को ही घेरे में लेने में लगी हैं और ये इंडिया बनने का साइड इफेक्ट है क्या? दिल्ली की आम जनता इस सब मामलों में क्या सोचती है, ये जानने के लिए मैं सीपी पर हूँ। बिल्कुल आम लोग आपको दिखाई दे रहे हैं। मैं यहीं से बातचीत का सिलसिला शुरू करता हूँ। बताओ, क्या नाम है भाई तुम्हारा?
कृष्णा। कृष्णा।
क्या करते हो कृष्णा?
कॉलेज बीबीए भारतीय विद्यापीठ से।
तो एक बात बताओ, ये सब कुछ जो हो रहा है मालूम है ed सीबीआई और ये सब?
हाँ जी।
हाँ, क्या इसको, इसके बारे में तुम्हारी राय है?
हाँ ठीक ही है, अब नॉर्मल बंदा क्या ही कह सकता है।
हाँ?
हाँ बाकी तो वैसे तो ये केजरीवाल तो पसंद ही नहीं है, बीजेपी आनी चाहिए हमेशा।
केजरीवाल पसंद नहीं है? क्यों?
करा ही क्या, विकास ही क्या किया उसने?
और बीजेपी ने क्या?
करा है। देख, नरेंद्र मोदी जब से आया है तब से जितने बाहर के जो देश के हुए हैं प्रधानमंत्री वगैरह, वो रिस्पेक्ट करते हैं इंडिया की।
अच्छा, वो विदे, विदेश वाला
रिस्पेक्ट करते हैं इंडिया की। जब से पहले तो वो नहीं करते थे, कांग्रेस के सामने कहाँ करते थे, कोई नहीं करता था।
ठीक। और दूसरा?
और तो बहुत चीज़ें करी है मोदी ने।
अरे दूसरा बताओ ना, चलो एक विश्व में नाम कर दिया, दूसरा क्या किया?
बाकी इंडिया के लिए भी किया है बहुत कुछ।
क्या?
लाइक वैसे तो इतना नहीं है बट फिर भी केजरीवाल तो नहीं पसंद।
हा? अरे यार छोड़ो ना केजरीवाल को, मोदी जी का तो काम बताते, चलो एक विश्व में नाम किया, दूसरा,
दूसरा क्या किया वो तो नहीं याद आता हूँ,
तीसरा,
नहीं पता।
हाँ तो विश्व में क्या नाम किया?
बस यही ताकि रिस्पेक्ट करते हैं लोग।
अच्छा, फ्रांस के राष्ट्रपति का नाम मालूम है? यूएस के राष्ट्रपति का मालूम है?
नहीं नहीं
हाँ, रशिया के राष्ट्रपति का मालूम है?
नहीं।
तो यार तारीफ कौन करता है? अभी आज ही किया पुतिन ने। पुतिन किस देश के प्रेसिडेंट है मालूम?
यूएस की, यूएस की है ना?
हाँ, यूएस के।
नहीं, अमेरिका का है।
चलो तब तो तुम विदेश के बारे में सही जानते हो। बहरहाल कुछ देसी लोगों से मैं बात करता हूँ। आपका नाम? हाँ जी बताएं, आप कहाँ से हैं?
Delhi से, रोहिणी से।
आप भी Delhi से हैं?
हाँ जी।
अरे ये Delhi ने जिसको चुना है, जिसे आपने मुख्यमंत्री बनाया इतनी बार इतने वोटों से, अभी एमसीडी में जिताया, उनकी पार्टी पे तो इतने भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे हैं। एक मंत्री उनके जेल चले गए, एक अभी जमानत पे आए, और जो उनके बड़े नेता उनको भी ed ने धर लिया कल।
साबित तो कोई चार्जेस शायद हुए नहीं है, प्रूफ तो कुछ नहीं कर पाए, कोई प्रूफ भी नज़र नहीं आते
खाली चार्जेस लगाने से थोड़ी कुछ होता है, प्रूफ तो कुछ नहीं हुआ।
हाँ?
अपने विरोधियों को चुप कराने के लिए अगर हम एजेंसियों का प्रयोग कर लें तो कुछ भी कर सकते हैं ना।
तो ये इनको जमानत क्यों नहीं मिल रही manish sisodia को?
ये तो हम कुछ नहीं कह सकते इस बारे में।
6-7 महीने तो हो गए।
हाँ, वो नहीं मैं कह सकते कुछ भी,
हाँ?
वो हम कुछ नहीं कह सकते।
भाई, कोई प्रूफ तो सामने नहीं आया।
आपको
इतना कुछ बोलते हैं, हो सकता है वो दोषी हों, पर कुछ सामने तो आए, कुछ प्रूफ के साथ बात हो तो समझ आए हमें, हमें भी समझ नहीं आता।
आपको क्या ये सब जो हो रहा है, आप कल से देख रहे हैं टीवी चैनलों पर यही यही चल ही रहा, कुछ और चल नहीं रहा, तो आप देखते हैं तो क्या सोचते हैं? आप तो Delhi के हैं, नागरिक हैं, आपने चुना भी केजरीवाल को इतने वोटों से,
नहीं, हमें अच्छा नहीं लगता कि अगर कोई किसी को कोई पकड़ा जाता है तो प्रूफ हो, सब्सटैंशियल प्रूफ होना चाहिए, ऐसे अच्छा नहीं लगता है।
तो ये जो केजरीवाल कहते हैं हम कट्टर ईमानदार हैं, आप मानते हैं?
आ, नहीं, वो नो, नहीं, इसके बारे में नो कमेंट्स।
आपको लगता है कि Delhi ने उनको चुन के गलत किया?
उन, उनके कहने नहीं कहने की बात नहीं है, जो सामने आ रहा है हम उस बारे में बात कर रहे हैं। वो क्या कहते हैं वो उसके बारे में हम कुछ नहीं कह, कह नहीं सकते,
तो मैडम आपको ऐसा क्यों लगता है कि ये विरोधियों को चुप कराने की बात?
नहीं, ऐसा मैं कुछ वो नहीं, लेकिन जब प्रूव हो जाएगा तब कह सकते हैं। आप ऐसे क्या कह सकते हैं किसी के?
तो अभी ऐसा आपको लग रहा है कि वो अपने विरोधियों पर शिकंजा कसने के कर रहे हैं?
नहीं, ऐसा मैं कुछ नहीं कह रही, ऐसा कुछ नहीं कह रही।
आपको ये लग रहा है कि दाल में कुछ काला भी है?
इस बारे में कोई कमेंट्स नहीं दे सकते।
नहीं, हम कुछ नहीं कह सकते।
जो सामने आया हम वही बात कर रहे हैं।
तो आखिर ये जांच एजेंसियां, देखिए मैं बहुत डिटेल में इसलिए भी नहीं जा रहा कि मैं आपको शायद उतना नहीं। अभी अभी ed ने कहा कि दो करोड़ रुपए का ट्रांजैक्शन हुआ। दिनेश अरोड़ा एक अप्रूवर है। खैर मैं आगे आपको, अगर आपको दिल्ली के शराब, कथित शराब घोटाले के बारे में जानकारी पूरी चाहिए तो आज का माहौल क्या है का कार्यक्रम देखते रहिएगा। तो इसमें मैं ज़्यादा से ज़्यादा आसान शब्दों में आपको बताने की कोशिश भी करूंगा कि दरअसल हुआ क्या है। मैं आपको शुरू से बताता हूं। दिल्ली सरकार ने अपनी एक्साइज पॉलिसी में एक चेंज किया। चेंज उसको जो जिस तरीके से जो प्रक्रिया थी, एलजी का अप्रूवल लिया गया, सब कुछ हुआ। लेकिन उसी दौरान कोविड आया। कोविड में कहा गया कि आ, जो excise policy के तहत जो जिनको ठेका दिया गया था उसमें कुछ छूट दे दी गई और एक और आ, जिनको ठेका दिया गया था क्या एयरपोर्ट जोन में, उस आदमी ने एनओसी लेने में नाकामयाब रहे तो उनका 30 करोड़ रुपया manish sisodia ने बतौर वित्त मंत्री वापस कर दिया, जबकि वो सीज उस, उस पैसे को वापस नहीं करना चाहिए था, क्योंकि ये काम एनओसी लेने का उस संबंधित कंपनी का था जिसने ये ठेका लिया था। लेकिन manish sisodia ने वो पैसे वापस किए। एक आरोप ये। दूसरा आरोप ये कि जो एक्साइज ड्यूटी माफ की गई कोविड में पेंडेमिक के दौरान, उससे दिल्ली के राजस्व को 144 करोड़ रुपए का घाटा हुआ। मुख्य सचिव ने ये रिपोर्ट एलजी को दी। एलजी ने वित्तीय गड़बड़ियों की आशंका के चलते हुए इस पूरे केस को सीबीआई को ट्रांसफर कर दिया। और इसके बाद इसके पीछे की कहानी यह है कि पंजाब चुनाव में पैसा खर्च कर या जैसे भी aam adami party ने जब सरकार बना ली और गुजरात चुनाव में आक्रामक तौर पर उतरने का फैसला किया, तब फिर भारतीय जनता पार्टी और उनके लोगों को कहते हैं कि कान खड़ा हुआ कि aam adami party के पास इतना धन कहां से आ रहा है, और इसीलिए एक्साइज पॉलिसी को लेकर सवालिया निशान भी उठे। aam adami party का ये आरोप है कि उनका गुजरात चुनाव लड़ना उनके लिए मुश्किल पैदा कर गया और इसके बाद सीबीआई की जांच हुई, ed ने जांच की। लेकिन मजेदार बात यह है कि सीबीआई और ed की शुरुआती जांच में जो लोग आरोपी थे उसमें वाईएसआर कांग्रेस के एक एमपी के बेटा राघव रेड्डी और दूसरे दिनेश अरोड़ा जो कि दिल्ली के एक व्यापारी हैं, वो दो लोग थे। दो दिन पहले इन्होंने अपने आप को सरकारी गवाह बना लिया और सरकारी गवाह बने और इन्हें छह महीने की जेल के बाद जमानत मिली और ये सरकारी गवाह बन गए। दो दिन पहले सरकारी गवाह बनते ही इन्होंने कहा, दिनेश अरोड़ा ने, कि संजय सिंह ने हमें manish sisodia से मिलवाया था। और आज जब ed ने आ, पेश किया राउज एवेन्यू कोर्ट में, तो ed ने कहा कि दिनेश अरोड़ा ने कहा कि उनके एक कर्मचारी ने संजय सिंह के एक स्टाफ को एक करोड़ रुपया एक बार, एक करोड़ रुपया एक बार दिया, यानी कुल दो करोड़ रुपए दिए। लेकिन ट्रांजैक्शन कैसे हुआ इसका सबूत अभी तक नहीं है। दूसरी बात, manish sisodia के केस में भी सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई हुई उसमें बहुत सारी बातें, मैं थोड़ी-थोड़ी बातें आपको माहौल क्या है के जरिए सिंपल तरीके से बताने की कोशिश करूंगा। तब तक यहाँ कुछ और लोग हैं, महिलाओं से मैं ज़्यादा बात करने की कोशिश करता हूँ कि।